Everyone, welcome back to my channel. तो दोस्तों स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पे, जहां हम बातें करते हैं fashion, beauty, lifestyle, Puja path से जुड़े हुए ऑल इन टॉपिक पर, और मैं आपके साथ शेयर करती हूँ अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस। तो फ्रेंड जय श्री कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ सीता नवमी संपूर्ण पूजन विधि, जिसे हम सीता जयंती के नाम से भी जानते हैं, जो कि वैशाख महा शुक्ल पक्ष की नवमी को मनाई जाती है। तो इस बार ये शनिवार दो तारीख को यानी कि कल है। तो मुझे लगा कि मैं आपको पूजा की विधि बता दूं, क्योंकि आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं कि मैं पहले से विधि करके नहीं बताती हूँ, क्योंकि ऐसी पूजा का कोई मतलब नहीं बनता, इसलिए नहीं बता पाती हूँ। मुझे नहीं अच्छा लगता अपने आप में, मतलब वो एक अजीब सा मुझे लगने लगता है, मुझे नहीं अच्छा लगता, तो इसलिए नहीं बता पाती हूँ। और मैं आपके साथ विधि शेयर कर देती हूँ। और दूसरी चीज़ ये कि मैं इस बार जो है वो सीता नवमी का पूजन स्वयं से नहीं कर पाऊँगी, हस्बैंड ही करेंगे, क्योंकि आ, कई समस्याएं होती हैं फीमेल्स के साथ। तो जो हमारी फीमेल्स बहनें हैं वो समझ रही होंगी कि मैं पूजा जो है वो इस बार सीता नवमी की नहीं कर पाऊँगी, क्योंकि मैं कोई ईश्वर तो भगवान तो नहीं हूँ कि नहीं हर पूजा पाठ में कर ही लूँगी। तो थोड़ी सी समस्या आ गई है, तो जो हमारी बहनें हैं वो सब समझ रही होंगी, तो मैं ये पूजा नहीं कर सकती। फिर मैं आपको विधि बता देती हूँ और बता देती हूँ कि अगर आपके पास सीता माता नहीं है तो आप उनकी कैसे पूजा करें, कैसे उनके विग्रह को बनाएं घर में ही आसानी से। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। जैसे कि आप सब लोगों को पता होगा कि सीता माँ की नवमी हम क्यों मनाते हैं, क्योंकि वो धरती से प्रकट हुई थी, धरती माँ ने उन्हें प्रकट किया था और धरती की कोख से ही वो निकली थी। इसलिए मिथिला राज्य में अवध जिसे हम लोग कहते हैं, जहाँ पर मैं इस समय रहती हूँ, लखनऊ, जी हाँ। तो पूजा कैसे करनी है आप वो समझ लीजिए। सर्वप्रथम आप कोशिश करके देखिए, पूजा बहुत स्तरों से होती है, जो विशेष है मैं वो आपको बता देती हूँ। सर्वप्रथम आप चौकी पे एक कपड़ा बिछाइएगा, कोशिश करके कपड़ा पीले या लाल रंग का बिछाएं। अगर किसी कारणवश आपके पास कपड़ा नहीं है तो आप मंदिर में ही जो आपके पुराने कपड़े हैं उनको धोकर गंगा जल छिड़क कर बिछा सकते हैं। सर्वप्रथम आप गणेश जी का पूजन करिएगा। गणेश जी जैसे कि सब लोग जानते हैं, आप सुपारी से बना सकते हैं, सुपारी रख के पूजन कर सकते हैं। तो गणेश जी का सर्वप्रथम पूजन करिएगा। अष्टदल कमल बनाइएगा, कलश की स्थापना करिएगा। कलश में लौंग, सुपारी, इलायची, ये जितनी भी चीज़ें आपके पास उपलब्ध हो जाती हैं आप वो डालिएगा। अगर आपके पास कुछ भी उपलब्ध नहीं होता तो आप जल, गंगा जल डाल के उसके अंदर दूर्वा डाल दीजिएगा और आप कलश की स्थापना कर दीजिएगा। क्योंकि नवमी है इसलिए कलश पर नारियल नहीं रखा जाएगा। हम जो है वो माँ का प्रकट उत्सव मना रहे हैं, तो उत्सव में कलश के ऊपर नारियल नहीं रखते हैं, हम सिर्फ दीपक रखते हैं, जो कि संकल्प लेके हम दीपक जलाते हैं। मैंने हमेशा कहा है कि मांगलिक कार्य में कलश के ऊपर दीपक जलाया जाता है, इस बात का आप लोग विशेष ध्यान रखिए। तो हम सिर्फ दीपक जलाएंगे। दीपक आपके पास जो भी उपलब्ध है, तिल का तेल, घी, आप उससे जला सकते हैं। अब माँ सीता का विग्रह अगर आपके पास नहीं है तो आप कैसे बनाएं? तो आप हल्दी को आटे की तरह मार कर ही जो है वो सीता माँ का विग्रह बना सकते हैं। अगर नहीं है हल्दी आपके पास तो आप गमले से मट्टी बनाई में निकालिएगा और मट्टी से ही अपनी इच्छा अनुसार स्वरूप बना के माँ सीता का विग्रह आप तैयार कर लीजिएगा। क्योंकि वो धरती की कोख से ही निकली हैं, तो जब आप ये विग्रह मिट्टी से बनाएंगे तो वो भाव ही अद्भुत होंगे। आपको एहसास होगा कि आपने जो है वो साक्षात माँ सीता की पूजा की है। जी हाँ, जैसे कि मैंने देखा है, ये प्रैक्टिकल मैंने किया है। तो आपके पास अगर विग्रह नहीं है माँ सीता का तो आप जो है गमले से मट्टी निकाल लीजिएगा और माँ सीता बना लीजिएगा। किसी कारणवश अगर आपके यहाँ गमले भी नहीं तो आप हल्दी से भी बना सकते हैं। माँ सीता को सर्वप्रथम आप नीचे जो है हल्के से चावल बिछाकर उस पर माँ की स्थापना करिएगा। माँ को जल, गंगा जल, कच्चे दूध में थोड़ी सी हल्दी मिलाकर स्नान करवाइएगा। स्नान करा के माँ को जो है वो आप कुमकुम लाल रंग की अर्पित करिएगा, जिसे रोली भी कहते हैं, आप वो अर्पित करिएगा। माँ को कलावा बांधिएगा, वस्त्र रूपी कलावे भी अर्पित करिएगा। अगर कोई चुनरी आपके पास रखी है तो आप, अगर पुरानी भी है, मान लीजिए आपकी देवी जी की है, पुरानी भी है, तो आप उसको गंगा जल छिड़क कर माँ को जो है वो अर्पित कर सकते हैं। सुहाग की सामग्री अवश्य चढ़ाई जाती है, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, अगर कहीं से थोड़ा बहुत उपलब्ध हो जाए आपको बिंदी विंदी वगैरह तो आप माँ को जो है वो अर्पित कर दें। अगर नहीं है तो मानसिक रूप से आप माँ को जो है वो अर्पित करें। श्रृंगार सामग्री बिल्कुल ना रुकें। और उसके बाद जो है आप माँ को भोग अर्पित करें। भोग में आप फूल, फल, मिठाई, खीर, जो भी आपको उपलब्ध हो जाता है आप भाव के साथ पूजा करें। माँ सीता की आरती करें। अगर राम दरबार है तो बहुत अच्छी बात है, अगर राम दरबार नहीं है तो आप माँ सीता का इस प्रकार से जो है वो पूजन कर सकते हैं। दीपक कोशिश करके सुबह से शाम तक जलाएं, भजन करें, कीर्तन करें। आप जो है माँ के लिए आप जो भी कर सकते हैं दिन भर सात्विक रह के वो करें, क्योंकि ये उत्सव है। जैसे कि मैंने कहा, जैसे कि हम लोग छठी में व्रत नहीं रहते, उत्सव के रूप में मनाते हैं, वैसे ही इस दिन जयंती पर भी हम व्रत नहीं रहते हैं, क्योंकि इसे हम उत्सव के रूप में मनाते हैं। क्योंकि माँ जो है वो प्रकट हुई थी तो उनका प्रकट दिवस भी मनाते हैं, तो इसमें हम व्रत नहीं रहते हैं। अगर आप रहना चाहते हैं तो मानसिक संतुष्टि के लिए तो रह सकते हैं, वैसे उत्सव में जो है व्रत नहीं रहा जाता। तो आप जो है इस तरीके से माँ की पूजा कर सकते हैं। घर में समस्त लोगों को कुमकुम चंदन लगाइए, कलावा बांधिए सब लोगों को, माँ को हाथ जोड़ के प्रणाम करिए, आशीर्वाद लीजिए और इस तरीके से आप सीता नवमी पर संपूर्ण पूजन करिए। क्योंकि बहुत से लोगों का कमेंट आ रहा था कि दीदी हमारे पास तो सीता जी है ही नहीं, हम कैसे पूजा करें। तो उसके लिए था कि अगर आपके पास सीता जी नहीं तो बहुत ही सिंपल तरीके से आप जो है वो सीता जी को बनाकर अपना मनचाहा स्वरूप उन्हें देकर उनकी पूजा बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। बाद में जो लोटे का जल होगा उसे आप किसी गमले में डाल दीजिएगा, परिवार में आप ग्रहण कर सकते हैं उसका जल थोड़ा बहुत घर में छिड़क सकते हैं, उससे अगर वास्तु की थोड़ी बहुत समस्याएं हैं तो वो ठीक हो जाती हैं। और माँ को आप जो भी दक्षिणा सामग्री आप अर्पित करते हैं उसे एक पन्नी में निकाल के, कागज़ में निकाल के रख दीजिए, किसी ज़रूरतमंद को दान कर सकते हो। तो इस तरीके से आप सीता जो है नवमी, सीता जयंती, सीता प्रकट उत्सव मना सकते हैं। मेरे घर में पूजा होगी लेकिन मैं नहीं करूँगी क्योंकि हस्बैंड करेंगे, तो कोशिश करूँगी वीडियो शूट कर लूँ, अगर कर लूँगी तो आपके साथ शेयर करूँगी, नहीं कर पाऊँगी तो तो मुश्किल है, मुझे तो नहीं लगता हो पाएगा क्योंकि मैं श्रृंगार वगैरह नहीं कर पाऊँगी। जो बात है फ्रेंड्स वो स्पष्ट है, मैं बहुत ज़्यादा मतलब <laughs> नहीं इस तरीके से कि नहीं मैं हर पूजा कर ही लेती हूँ, भगवान की इतनी कृपा रहती ही है मेरे ऊपर कि हर त्यौहार हो जाते हैं। तो जैसे आप लोग जानते हैं मैं झूठ नहीं बोलती, तो इसी तरीके से तो अभी कोई समस्या है तो उस वजह से नहीं कर पा रही, लेकिन मैंने आपको इसमें संपूर्ण विधि बताई है, तो आप इस तरीके से जो है पूजा पाठ कर सकते हैं। मैं मिलती हूँ विद न्यू वीडियो, तब तक के लिए जय Shri Krishna, Radhe Radhe, bye bye friends, bye bye.